यहाँ पे क्वेश्चन है changing questions into indirect speech. Questions यानी सवाल को जब इनडायरेक्ट स्पीच में करते हैं तो क्या करते हैं, आपको बस ध्यान रखना है, अगर डब्ल्यू एच या मेन क्वेश्चन वर्ड से इन्वर्टेड कॉमा के अंदर शुरुआत होती है तो दैट नहीं लगाएँगे, है ना। अगर क्वेश्चन वाले होते हैं, यस नो टाइप क्वेश्चन होते हैं जो हेल्पिंग वर्ब से इन्वर्टेड कॉमा के अंदर हेल्पिंग वर्ब से शुरू होते हैं, is am are was were do does did has have had will would shall should can could, इन सबसे शुरू होते हैं, तो दैट की जगह इफ लगता है, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा को हटा के, है ना। ये वीडियो उनके लिए जिनको थोड़ा डायरेक्ट इनडायरेक्ट आता है। लेकिन यहाँ पे हम बता रहे हैं जब मेन क्वेश्चन वर्ड से शुरुआत हो, डब्ल्यू एच क्वेश्चन वर्ड क्या होता है, what, when, where, which, who, how, है ना, होम, हुज, ये सबसे शुरुआत होगी, तो दैट नहीं लगेगा। क्या नहीं लगेगा? दैट। तो देखिए यहाँ पे लिखा है Satyam said to me what mistake did you make. Satyam ने मुझसे कहा तुमने क्या गलती की थी। ठीक, अब देखिए सबसे पहली बात, सेड टू का किसमें कन्वर्ट करते हैं? टोल्ड में करते हैं। सब बच्चे देखिए टोल्ड ही में लगाएँगे, लेकिन एक बात एकदम ध्यान रखिएगा, जब क्वेश्चन मार्क लगा हो, जब क्वेश्चन मार्क लगा हो तो सेड टू को टोल्ड में नहीं चेंज करेंगे। सेड टू को किसमें चेंज करेंगे? आस्क्ड में। किसमें? आस्क्ड। आस्क्ड माने पूछा। सत्यम ने मुझसे कहा, यानी सत्यम ने मुझसे पूछा कि तुमने क्या गलती की थी। ठीक, उसके बाद सब बच्चे क्या करेंगे, अच्छा ये भी याद रखिएगा सैड और टू दोनों हटते हैं, उसकी जगह पर टू भी हट जाता है, ये नहीं आस्क के बाद टू लगा दिया, ठीक है, आस्क के बाद टू नहीं लगाना है, ठीक। और सैड टू की जगह आस्क्ड हो जाएगा और मी। अब ये इन्वर्टेड कॉमा और कॉमा ये दोनों चीज़ें हटा दी जाती हैं। क्या की जाती हैं? हटा दी जाती हैं। इनकी जगह पे क्या लगता है? दैट लगता है। लेकिन हमने यही बात बताई कि डब्ल्यू एच से शुरू हो, देखिए डब्ल्यू एच क्वेश्चन वर्ड से शुरू है ना, तो दैट नहीं लगेगा, ना ही इफ लगेगा, ना ही कुछ, कुछ भी नहीं लगेगा, कोई कंजंक्शन नहीं लगेगा, ना वेदर, ना इफ, ना दैट, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा फिर डायरेक्ट यही उतार देंगे व्हाट, सबसे पहले यही उतार देंगे व्हाट, फिर उसके बाद यहाँ पे what mistake did I, did you make, ठीक, इसमें भी व्हाट के बाद मिस्टेक आ जाएगा, व्हाट मिस्टेक। अब आपको पता है डिड जब होगा, यानी कि वर्ब की सेकेंड ही फॉर्म है ना, डिड सिंपल पास्ट है, सिंपल पास्ट को पास्ट परफेक्ट में चेंज करते हैं। जब डिड है तो इसको पास्ट परफेक्ट यानी हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाएँगे, व्हाट मिस्टेक। फिर उसके बाद तुरंत बाद इसमें जैसे कि व्हाट मिस्टेक के बाद हेल्पिंग वर्ब आ गया, फिर सब्जेक्ट आया था, इसमें व्हाट मिस्टेक के बाद यहाँ पे सब्जेक्ट आएगा। उसने मुझसे कहा था तो यू का आई हो जाएगा। उसने सत्यम ने मुझसे कहा कि मैंने क्या गलती की थी, तो सत्यम ने मुझसे पूछा कि मुझसे पूछा कि मैंने, मैंने तुमने क्या गलती की थी। अब हम वो हम ही है ना, मी के लिए यू का आई हो जाएगा, ठीक है। जब यहाँ पे मी होगा यू का हमेशा आई हो जाएगा, ठीक है। व्हाट मिस्टेक आई, अब हमने बताया डिड लगाया तो हैड लगेगा, I had और मेक की थर्ड फॉर्म लगेगी, मेड, हैड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगती है। अब ये बात याद रखनी है, यहाँ क्वेश्चन मार्क लगा होता है डायरेक्ट इनडायरेक्ट में, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क नहीं लगेगा, यहाँ पे डॉट लगेगा। तो सबसे पहली बात, मेन बात आपको याद रखनी है, दैट नहीं लगेगा, दैट नहीं लगेगा और क्वेश्चन मार्क नहीं लगेगा। ठीक है, क्या क्या हटेगा आपने सीखा कि दैट नहीं लगेगा, क्वेश्चन मार्क नहीं लगेगा आंसर में ना। और एक बात याद रखनी है कि वेट मिस्टेक हेल्पिंग वर्ब जो है बाद में आएगा, सब्जेक्ट पहले आएगा, ठीक है, इसीलिए क्वेश्चन मार्क नहीं लगता है। अब एक सेंटेंस दे रहे हैं, आपको बताना है। He said to me, he said to me, उससे मुझसे पूछा आप कैसे हैं, हाउ आर यू, इसका बताइए। जो बता लेगा वही काम है।